नलंदा की बात बड़ी खबरों की बात करें तो बड़ी खबर पट खुलते ही माता के दर्सम के लिए भक्तों का जन सलाब उमर पड़ा विहार सिरिक के वैसार सूर, कालिका चौक, मुहदी नगर, बड़ी पहाडी समित अनिक जग्वों पर जियों ही माता का पड़ खुला भक्तों का ताता उमर पड़ा उनके ऐसे बात देने के लिए कई लोगों ने माता की गुद भड़ाय के रस्म को भी पूरा किया अहले सुबह से लोग माता के दर्सन के लिए पंडालों के इर्द गर्द नजर आ रहे थे जिहार शरी त्यभैसा सूर में अमरनात का गुफा और मुहदी नगर में परी लोग तो नाला रोड में शंसत भवन और बड़ी पहारी जो है कि चौक के समी नौका अकार में पंडाल तो यहां पर अच्छर धाम पूल चड़ा पर पूल पर जो है अच्छर धाम के मंदिर का भब शरूप दिया गया है जिसे देखने के लिए सर्धालों का ताता उमर पर आ है देर रात तक सर्धालों का आना स्युचिला जारी रहता है तीन दिनों तक बिहार शरीप में तिल रखनी की जगा नहीं मिल पाती है दूसरी ख़बर की बात करें तो बदमासों ने एक यूबग पर गोली चलाया है घटना बिहार खाना चे प्रताल में भर्ती करा गया अना धर्ष ने बताया कि युबग असपश्ट रूप से नहीं बता रहा है कि उसे उस पर क्यों बोली चलाए गई है मामले की जा रही हो जल्बी मामले का पलासा कर लिया जाएगा तो वहीं हम पीसरी ख़बर की बात करें तो दूर्गा- इन पर भी पावंदियां लगा दी यही है स्वदर डीएसपी अरुन कुमार सिंग ने आज ट्राफिक जवानों के साथ बैठक कर उन्हें अवश्चक जिसा में देश दिया और कडाय से नियमों का पालंग करने का दिश दिया है उन्होंने सभी जवानों को कहा है कि जहां जहां ड्रॉप जेट लगाए गये हैं वहां सकती से इसका पालंग की आ जाएगा और साथ ही सहरों में मेले को देखते हुए भीर को देखते हुए किसी प्रकार के इरिक्सा और आटो का परिचालन कीमता बंद है हलां कि मरीज को अस्पताल तक जाने की सुधा दी गई है त पताल तक पहुंचा सकें तोटी खवर की बात करें तो भोजपूरी फिल्म अस्टार वास सांसद मनोश की बारी देर साम दीपनगर पहुंचे जहां उन्होंने माता की पुझा अर्चना कर असिरवात मांगा इस मौके पर अस्थानिया मनोश कुमार ने माता का सुन्जी उ पहुंचा था मैं भी कभी दिल्ली का प्रथान रहा हूं हमारे प्रथान मंत्री नरेंद्र मोजी आज देश के प्रथान है और इसी तरह हमारी पार्टी आडिय बढ़ती रहे और अन्य जगों में जो बिठान सबाद चुना होने वाले हैं वहां भी हम बड़ी सक्की पे सा पांच में खबर की बात करें तो आज शंत बाबा आश्रब ने पांच महियाओं को चपो ने गले का मंगा सूत और चैन ले उड़े वहीं रहूई की मुक पारिशाद जो गोर्मी किरा करने के लिए पहुंची थी बदमासों ने उनका भी जेवर उड़ा ले भागा उनका क मंदिर उनकर्शर में चुनावी महान हर बाबा से सिर्वाद देने के लिए पहुंची कि इसी दौरान वे जब सर शुटा कर सिर्वाद ले रहे थी इसी दौरान उनके गले से मंगा सूत निकाल लिया इसके बाद पता चला कि पांच और महिना का उचक्रों ने जेवर उड मेला में भीर अधिक होने के कारण उचके इसका फाइदा उठा रहे हैं इस पर सक्ती से नजर रखी जाए जिस टैमरा पर सिंस्वारब के शार पढ़ने की माराज एनवीटी ऑनलाइन बिहार से लिए